हेलो डियर एवरीवन, कैसे हो सब? बिल्कुल ठीक ठाक। तो क्लास ट्वेल्व स्टूडेंट, बिहार बोर्ड के स्टूडेंट, CBSE बोर्ड के स्टूडेंट या फिर ICSE बोर्ड के स्टूडेंट, किसी भी बोर्ड के स्टूडेंट हैं आप और Solid State आपको पढ़ना है तो आपके लिए ये वीडियो बहुत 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 इंपॉर्टेंट है। यानी आज हम लोग करने वाले हैं Solid State चैप्टर वन Class 12 का Mcqs, यानी मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस हम लोग करेंगे आज, जिसमें मैं 51 क्वेश्चंस आपको सॉल्व कराऊंगी, जिसमें मैंने मैक्सिमम कोशिश की है कि कवर हो जाए पूरा पूरा चैप्टर, ताकि आपको इसके Mcqs के लिए फिर इधर उधर परेशान होने की ज़रूरत नहीं होगी। और आपको जगह जगह जहाँ ज़रूरत होगी समझाने की वहाँ समझाती भी जाऊँगी आपको। और साथ ही साथ मैं ये भी बता दूँ आपको कि Solid State का मैंने चैप्टर दे रखा है, फुल रिवीजन चैप्टर का दे रखा है अपने चैनल पे, उसका लिंक दे दूंगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, उस वीडियो को आप देखें, उससे आपको समझने में बहुत आसानी होगी। तो चलिए बिना आप समय को बर्बाद किए, विदाउट वेस्टिंग टाइम चलते हैं हम लोग, स्टार्ट करते हैं अपना वीडियो। और वीडियो का क्वेश्चन नंबर वन हम लोग करेंगे। और देखिए जैसे जैसे मैंने कोशिश की है कि जैसे जैसे आपके चैप्टर्स होते हैं वैसे वैसे करके मैंने क्वेश्चन डाला है आपके लिए, ताकि आपको बनाना आसान हो जाए। तो चलिए करते हैं स्टार्ट और करते हैं क्वेश्चन नंबर वन। अगर वीडियो अच्छी लगे, हेल्पफुल लगे तो लाइक ढेर सारा कीजिएगा, ताकि मोटिवेशन मिले कि हाँ ऐसी वीडियोज़ और लाने की ज़रूरत है बच्चों के लिए। और लाइक करें, शेयर भी कर लें दोस्तों के साथ, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करें विथ बेल आइकन। तो चलिए बढ़ते हैं वीडियो में अपने आगे। तो पहला क्वेश्चन है, बहुत इजी सा question, in solids the constituent particles may be atoms, ions, molecules, either of the above three. यानी सॉलिड्स में कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल्स क्या होता है? एटम्स भी हो सकता है, आयंस भी हो सकता है, मॉलिक्यूल्स भी हो सकता है। तो ऑप्शन नंबर कौन सा होगा हमारा? D, either of the above three. ठीक है, नेक्स्ट है हमारा, देखिए question number two, in solids the constituent particles are arranged in. Constituent particles जो एटम, आयन और मॉलिक्यूल्स हम लोगों ने पढ़ा, वो कैसे अरेंज्ड होते हैं आपके सॉलिड्स में? तो definite pattern in one direction, definite geometrical configuration, random disorder arrangement, none of these. तो देखिए ये जान लीजिए आप कि सॉलिड्स जो होते हैं ज्योमेट्रिकल शेप में पाए जाते हैं, जैसे टेट्राहेड्रल और ऑर्थोरोम्बिक, ये सब जो क्यूबिक, तो ये सब क्या है, ज्योमेट्री का वर्ड है। तो याद रखने के लिए भी आपको ट्रिकली याद रख सकते हैं आप, डेफिनेट ज्योमेट्रिकल कॉन्फ़िगरेशन। ठीक है, समझ में आई बात। मोस्ट क्रिस्टल, क्वेश्चन नंबर थ्री है, most crystal show good cleavage because their atoms, ions और molecules are weakly bonded together.
ऑप्शन नंबर बी है स्ट्रांगली बॉन्डेड टुगेदर, सी है स्फेरिकली सिमेट्रिकल और डी है अरेंज्ड इन प्लेन्स। तो चूंकि आपका जो ये क्रिस्टल्स होता है वो मतलब एक गुड क्लेवेज होता है, उसका रीजन क्या है, अरेंज्ड इन प्लेन्स। ये प्लेन्स में अरेंज होते हैं जिसके कारण क्या होता है, क्रिस्टल को जब ब्रेक करते हैं तो वो इजीली ब्रेक होता है, क्लीवेज उसका सही तरीके से होता है। क्वेश्चन नंबर थ्री हो गया, बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फोर पे। देखिए क्वेश्चन नंबर फोर है, in square close packing pattern of spheres of identical size in one layer the coordination number of each sphere will be. तो स्क्वायर क्लोज पैकिंग पैटर्न में जो कोऑर्डिनेशन नंबर होता है, कोऑर्डिनेशन नंबर का मतलब होता है कि जो नेबरिंग एक स्फेयर के साथ जो सटा हुआ स्फेयर होता है ना, उसे उस, उस स्फेयर का कोऑर्डिनेशन नंबर कहते हैं। तो स्क्वायर क्लोज पैकिंग में कितना नंबर होता है, फोर होता है, चार कोऑर्डिनेशन नंबर होता है, यानी एक स्फेयर के साथ चार स्फेयर उसके साथ सटा हुआ होता है, इसीलिए इसका कोऑर्डिनेशन नंबर फोर होता है। और यही जब आप आगे आगे पढ़ेंगे हेक्सागोनल में सिक्स हो जाता है। तो देखिए क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट हम लोग देखते हैं, the more efficient mode of packing of identical atoms in one layer is, यानी सबसे इफिशियंट मोड ऑफ पैकिंग क्या है, यानी जिसमें क्लोज्ड पैक्ड स्ट्रक्चर जिसे कहते हैं, जो सॉलिड का सबसे पैकिंग वाला स्ट्रक्चर किस मोड में बनेगा, तो उसके लिए क्या है, square close packing pattern, hexagonal close packing pattern, both A and B, none of the two. तो आपको बता दूं कि आपका जो हेक्सागोनल क्लोज पैकिंग पैटर्न होता है इसमें सबसे ज्यादा अच्छा पैकिंग होता है, यानी सॉलिड इसमें सबसे ज्यादा स्ट्रांग होता है, तो हेक्सागोनल क्लोज पैकिंग पैटर्न हो गया। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, the number of nearest neighbours to each sphere in hexagonal close packing pattern in one layer will be, अभी मैंने जस्ट अभी ऊपर आपको बताया है कि सिक्स होगा, जब हेक्सागोनल की बात करेंगे तो सिक्स हो जाएगा, स्क्वायर क्लोज पैकिंग का करते हैं तो फोर होता है। ठीक है, उसके बाद क्वेश्चन नंबर सेवन देखिए आप, इन H C P, H C P का मतलब यही है हेक्सागोनल क्लोज पैकिंग। ठीक है, ठीक है ना, H C P short form में लिखा जाता है, hexagonal close packing arrangement in three dimensional, the overall coordination number of each sphere is. तो देखिए जब एक लेयर की बात थी तो सिक्स था, यहाँ पे क्या कह रहा है three dimensional, three dimensional figure हो जाएगा, तब कोऑर्डिनेशन नंबर क्या होगा, तो जस्ट उसका दो गुना हो जाएगा, यानी कि ट्वेल्व हो जाएगा। तो इस तरह से हम लोगों ने क्वेश्चन नंबर सेवन कर लिया। अब क्वेश्चन नंबर एट पे आते हैं।
तो देखिए 8 नंबर क्वेश्चन है, इन क्यूबिक क्लोज पैकिंग यानी CCP arrangement the pattern of successive layers will be designated as, यानी कि जब आपको पढ़ाया जाता है कि किस तरह का पैटर्न होता है क्यूबिक क्लोज पैकिंग में, तो उसका क्या, उसको ध्यान में आपको रखना होता है कि क्यूबिक क्लोज पैकिंग में कौन सा पैटर्न होता है, A B C, A B C, A B C etcetera, यानी ए बी सी लेयरिंग होता है, अलग अलग लेयर होता है, कभी भी रिपीट नहीं होता है, ए बी सी फिर ए बी सी, इस तरीके का अरेंजमेंट होता है जब आप अरेंजमेंट बनाते हैं उस टाइम। तो ध्यान रखिएगा कि क्यूबिक क्लोज पैकिंग में A B C A B C type का पैटर्न होता है, ठीक है। और उसके बाद क्वेश्चन नंबर 9 देखेंगे हम लोग, cubic close packing arrangement is also known as, तो क्या है कि क्यूबिक क्लोज पैकिंग अरेंजमेंट दूसरा नाम क्या है इसका, तो फेस सेंटर्ड क्यूबिक बोलते हैं इसे। क्या बोलते हैं? फेस सेंटर्ड क्यूबिक, ठीक है। क्यूबिक क्लोज पैकिंग को ही क्या बोलते हैं? फेस सेंटर्ड क्यूबिक बोलते हैं, ठीक है। नेक्स्ट देखिए question number 10, in CCP arrangement the coordination number of each sphere is, तो सीसीपी अरेंजमेंट में जो आपका coordination number of each sphere होता है वो 12 होता है। इसको ध्यान में रखना है, इसको एक जगह आपको दिया है मैंने अपने नोट्स में, उसको आप देखें, ठीक है। The total number of identical spheres required in cubic close packing arrangement is, तो total number of identical sphere कितना जरूरत होगा क्यूबिक क्लोज पैकिंग अरेंजमेंट के लिए। तो देखिए चूंकि क्यूबिक क्लोज पैकिंग अरेंजमेंट को फेस सेंटर्ड क्यूबिक भी कहते हैं, इसलिए total number of identical sphere कितना हो जाएगा, 14। फेस सेंटर्ड के लिए जितना होता है वही होगा क्यूबिक क्लोज्ड पैकिंग अरेंजमेंट के लिए भी। क्वेश्चन नंबर 12 है हमारा, the arrangement of first two layers one above the other in HCP and CCP arrangement is. अब देखिए कह रहा है क्या कि arrangement of first two layer, first two layer का जो one above other in hexagonal cubic packed and CCP arrangement is क्या होता है, exactly same in both case, partially same and partially different, different from each other, nothing definite. तो इसके लिए देखिए सीसी एचसीपी और सीसीपी में क्या होता है कि exactly same in both case हो जाता है। एचसीपी में भी एबीसी टाइप का पैटर्न होता है और सीसीपी में भी वैसा ही पैटर्न देखने को मिलता है, तो एग्जैक्टली सेम। ये सारा चीज आपको पढ़ाया गया है थ्योरी में, इसलिए यहाँ पे बहुत ज्यादा आपको डिटेल में बता नहीं रही हूँ, सिर्फ आपको ऑप्शन समझा रही हूँ कि किस तरीके से होगा। आप देखिए वीडियो जाके Solid State का आपके समझ में फटाक से आ जाएगा, बहुत आसानी से समझाया है मैंने आपको कि किस तरह से अरेंजमेंट होता है, ठीक है। तो ये हो गया आपका क्वेश्चन नंबर 12। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं।
तो क्वेश्चन नंबर 13 है, the interstitial hole is called tetrahedral because it is formed by four sphere, it is tetrahedral in shape. लगेगा आपको कि सारा ऑप्शन तो बिल्कुल सही है, लेकिन देखिए आगे पढ़ते हैं, it is formed by four spheres the centres of which form a regular tetrahedron, none of the above three. तो जब आप थ्योरी पढ़ेंगे इसका टेट्रा है इसका जाके, तो वहां साफ सब में लिखा हुआ है सेंटेंस में ही, it is formed by four sphere the centre of which form a regular tetrahedron, regular tetrahedron. तो ऑप्शन हमारा कौन सा जाएगा, सी। ठीक है, तो ये देखेंगे थ्योरी में साफ है, लेकिन आप इसको भी करेंगे तो आपके दिमाग में रह जाएगा। देखिए 14 नंबर क्वेश्चन है, the size of an octahedral site formed in closest packed lattice as compare to tetrahedral site is equal, smaller, larger, not definite. तो कैसा साइट होता है, कंपेयर करते हैं तो लार्जर होता है, ऑप्शन नंबर सी। अब आता है बारी क्वेश्चन नंबर 15 का। क्वेश्चन नंबर 15 देखिए, उसी तरीके का क्वेश्चन है, जस्ट उससे मिलता जुलता। देखिए, in a in a closest packed lattice the number of octahedral sites as compare to tetrahedral ones will be. अब जैसे ऑक्टाहेड्रल साइट्स का संख्या कितना होता है टेट्राहेड्रल से, तो उसके लिए क्या है, तो उसका ऑप्शन है हाफ, हाफ होता है। सब पढ़ाया। क्वेश्चन नंबर 16 है, if R is the radius of spheres forming closest packing lattice lattice and R is the radius of the tetrahedral void, the two are related as. तो जैसे टेट्राहेड्रल वॉइड और रेडियस ऑफ स्फीयर जो होता है वो रिलेशन कैसे होता है, तो टेट्राहेड्रल वॉइड्स का रिलेशन बी होगा। ठीक है, यहाँ ऑप्शन हमारा कौन होगा, बी। तो ये किसके लिए है, टेट्राहेड्रल के लिए। ठीक है, लेकिन इसके साथ ही आपको बता दूं कि ये जो ऑप्शन है ये किसके लिए है, ये ऑक्टाहेड्रल के लिए है। तो ध्यान रखिए इसका कि अगर ऑक्टाहेड्रल पूछता तो ये भी ऑप्शन है। तो समटाइम क्या होता है कि अगर आपने सही से नहीं देखा है, ध्यान दिया है, तो ये भी ऑप्शन आपको सही लगेगा। तो टेट्राहेड्रल के लिए आर इक्वल टू क्या होता है, 0.225 आर, और ऑक्टाहेड्रल वॉइड्स के लिए R equals to 0.414 R. ठीक है, ये हो गया हमारा क्वेश्चन नंबर 17। देखते हैं हम, at the limiting value of radius ratio यानी R cation by R anion, the इसमें कौन सा स्टेटमेंट इसको फुलफिल करेगा, ये देखिए, forces of attraction are larger than the forces of repulsion, forces forces of attraction are smaller than the forces of repulsion, forces of attraction and repulsion are just equal. तो रेडियस रेशियो जो होता है वो किसके लिए काम करेगा, और डी है नन ऑफ these. तो इसमें से आपका ऑप्शन कौन सा सही होगा, सी आपका होगा, forces of attraction and repulsion are just equal. ठीक है, रेडियस रेशियो कब देखेंगे हम लोग, limiting value of radius ratio क्या होगा, जब forces of attraction and repulsion are just equal होगा। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 18 है हमारा, for an ionic crystal of general formula A X मान लीजिए एंड कोऑर्डिनेशन नंबर 6, ठीक है, the value of radius ratio will be greater than 0.73, in between 0.73 and 0.41, in between 0.41 and 0.22, less than 0.22। तो यहाँ पे जो हमारा ऑप्शन सही होगा वो है हमारा in between 0.73 and 0.41। तो देखिए मान लीजिए कि जब A X and coordination number 6 दिया तो ये होगा ऑप्शन, ठीक है। अगर यही कोऑर्डिनेशन नंबर बदल दे, मान लीजिए ए एक्स ही आपका रहेगा, एक तो मैंने यहाँ बता दिया आपको, कोई दिक्कत नहीं, ए एक्स ही रहेगा और सिर्फ क्या है कोऑर्डिनेशन नंबर क्या हो जाएगा आपका, अगर 3 रहेगा कोऑर्डिनेशन नंबर 3 तो क्या हो जाएगा आपका रेंज, क्या होगा आपका 0.155 से, तो देखिए कोऑर्डिनेशन नंबर 3 होगा तो रेंज आपका जाएगा कितना, रेट या आपका ए एक्स अगर रहेगा और कोऑर्डिनेशन नंबर आपका जिस तरह से 6 था तो इन बिटवीन ये था, अगर कोऑर्डिनेशन नंबर 3 होगा तो इन बिटवीन दिस होगा और कोऑर्डिनेशन नंबर 4 होगा तो इन बिटवीन दिस. कहीं भी आप नोट डाउन करके रख सकते हैं, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस के लिए वेरी वेरी नेसेसरी होता है। कोऑर्डिनेशन नंबर 6 का मैंने यहाँ बता दिया, इसलिए यहाँ नहीं मेंशन किया है। कोऑर्डिनेशन नंबर 8 का हो जाएगा 0.732 से 1 तक, ठीक है। और जैसे जैसे कोऑर्डिनेशन नंबर के हिसाब से आप अपने सॉलिड के स्ट्रक्चर को भी पहचानते हैं कि कोऑर्डिनेशन नंबर 3 है तो प्लेनर ट्राइगोनल होगा, ट्रायंगुलर होगा, 4 जो होगा वो टेट्राहेड्रल होगा, 6 आपका हेक्सागोनल हो, ऑक्टाहेड्रल हो जाता है और 8 अगर आपका कोऑर्डिनेशन नंबर है तो बॉडी सेंटर्ड क्यूबिक होता है। तो ये भी आपको जानकारी में रहती है बातें, तो जहाँ पे आएगा वहाँ पे मेंशन कर दूंगी, ठीक है। तो ये देखिए, ये समझ गए आप, तो ये आपको याद रखना पड़ेगा, इसका कोई और रास्ता नहीं है, आप इसे याद कर सकते हैं इस रेंज को, तो ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन जस्ट उसी से मिलता जुलता मैंने यहाँ मेंशन किया है ताकि आप लोग समझ सकें। For an octahedral arrangement of ions around each other in a crystal structure the range of radius ratio value should be, तो ऑक्टाहेड्रल यहाँ लिख दिया, वहां पे क्या लिखा था, कोऑर्डिनेशन नंबर 6 दिया था, तो आपको ध्यान रखना है कि कोऑर्डिनेशन नंबर 6 होता किसका है, ऑक्टाहेड्रल का ही होता है। तो कोऑर्डिनेशन नंबर 6 पूछा, उसके बाद रेंज पूछा रेडियस रेशियो का, तो भी वही ऑप्शन होगा। और अगर ऑक्टाहेड्रल लिख दिया it means कि वही है कोऑर्डिनेशन नंबर 6। मतलब यहाँ पे कहने का अर्थ ये है बच्चों कि 18 और 19 का क्वेश्चन आप देखोगे, क्वेश्चन एक ही है, सिर्फ अंदाजे बयां अलग है, अंदाज अलग है पूछने का, बस। तो कंफ्यूज नहीं होना आपको, हर एक छोटी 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 बातें हैं जो याद रखनी है कि कोऑर्डिनेशन नंबर 6 जिसका होता है वो ऑक्टाहेड्रल ही होता है। तो ऑक्टाहेड्रल अगर है तो range of radius ratio change तो होगा नहीं, वही रहेगा। तो आपका ऑप्शन नंबर हमारा कौन सा सही जाएगा, सी, 0.414 से 0.732 तक, ठीक है। फिर वैसे ही क्वेश्चन नंबर 20 आप देखेंगे, when the radius ratio R plus ratio R minus value is 0.7, the coordination number expected as, देखिए कितना एक मैंने जो आपको लिखवा दिया पीछे उसको अगर आप कहीं नोट डाउन कर लेते हैं, वहां जगह नहीं था मेरे पास तो इसलिए मैंने मेंशन नहीं किया था। देखिए कोऑर्डिनेशन नंबर जब थ्री है तो उसका शेप क्या हो जाता है, प्लेनर, प्लेनर ट्राई एंगुलर, ठीक है। फिर कोऑर्डिनेशन नंबर अगर आपका फोर होता है तो इसका शेप कैसा होगा, टेट्राहेड्रल। और कोऑर्डिनेशन नंबर सिक्स का तो बार बार बता रही हूँ, ऑक्टाहेड्रल। और कोऑर्डिनेशन नंबर एट होगा तो हो जाएगा बॉडी सेंटर्ड क्यूबिक। बात आ गई समझ में? इनको आपको लिख लेना है कहीं भी। अब देखिए इसके आइए, when the radius ratio value is 0.7 the coordination number expected, तो आप देखें जाके रेंज आपका दिया हुआ है जहां मैंने लिखवाया है पीछे जो, उसको देखेंगे जब आप तो आपको दिखेगा कि इसके ही कौन सा सही होगा इसमें से। तो इसको देखेंगे तो आप देखिए both six as well as eight है ना, इस रेंज में ये दोनों आ जाता है, सिक्स वाला भी एट वाला भी, ठीक है। तो इसलिए यहाँ पे कौन सा ऑप्शन सही जाएगा, C, both six as well as eight, ठीक है। उसके बाद देखिए ट्वेंटी वन क्वेश्चन नंबर है हमारा कौन सा, crystal structure of NaCl is, तो NaCl का क्रिस्टल स्ट्रक्चर कैसा होता है ये आपको बताना है। तो FCC यानी फेस क्यूबिक सेंटर्ड, तो आप लोग देख चुके हैं FCC, BCC, both A and B and none. तो इसका ऑप्शन आप याद कर लें कि FCC होता है, ठीक है, फेस सेंटर्ड होता है। क्रिस्टल स्ट्रक्चर ऑफ NaCl कैसा होता है, FCC होता है, ठीक है। रॉक स्टार इसी, सॉरी रॉक स्टार नहीं, रॉक सॉल्ट भी इसी को कहते हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू है, how many Cl minus ion are there around Na plus ion in NaCl crystal. अब NaCl crystal है तो उसमें कितना Cl minus ion होगा Na plus के अराउंड, ठीक है, ये पूछ रहा है आपसे। तो इसमें देखिए चूंकि फेस सेंटर्ड है तो उसमें सिक्स होता है, तो ये इसके केस में भी क्या हो जाएगा हमारा, सिक्स होगा, ठीक है। कितना जैसे Na plus के अराउंड Cl minus कितना चाहिए, सिक्स। इसी का अपोजिट क्वेश्चन भी पूछ सकता है कि Na plus के अराउंड Cl minus कितना चाहिए, तो वो भी क्या होगा, सिक्स, क्योंकि इसका कोऑर्डिनेशन नंबर जो होता है सिक्स इज टू सिक्स होता है, ठीक है। तो देखिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री है हमारा, in a rock salt structure each Cl minus ion is surrounded by, तो four Na plus ion, six Na plus ion, eight Na plus ion, twelve Na plus ion. तो मैंने अभी जस्ट बताया है आपको कि NaCl को ही बोलते हैं रॉक सॉल्ट भी, तो जैसे सी एल माइनस को सराउंड करने के लिए सिक्स एन ए प्लस चाहिए और एन ए प्लस को भी सिक्स सी एल माइनस चाहिए, तो यहाँ हमारा कौन सा ऑप्शन जाएगा, six N A plus ions. ठीक है, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर है, the number of atoms contained in a FCC unit cell of monoatomic substances is. तो ये याद कर लें, ये फोर होता है। ठीक है, इसका ऑप्शन फोर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है twenty five number, the existence of a substance in more than one solid modification is known as. तो इसका क्या हो जाएगा आपका, आइसोमॉर्फिज्म, पॉलीमॉर्फिज्म, एमॉर्फिज्म, एलोट्रॉपी। तो existence of a substance in more than one solid modification क्या कहलाता है आपका, पॉलीमॉर्फिज्म। ठीक है, क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है हमारा twenty six, space lattice of C F two is. अब देखिए सी ए एफ टू का कैसा होता है लैटिस, मतलब जैसे एन ए सी एल का आपने देखा ना एफ सी सी होता है, तो उसी तरह से सी ए एफ टू का क्या होता है ये हमें बताना है। तो सी ए एफ टू भी एफ सी सी ही होता है। ठीक है, सी ए एफ टू का भी एफ सी सी होता है। जनरली जो भी आयोनिक कंपाउंड होते हैं उसका एफ सी सी ही होता है, एक जनरल तरीका है याद करने का। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है ट्वेंटी सेवन नंबर क्वेश्चन देखिए आपका है, the total number of atoms required to form a BCC lattice will be. तो बीसीसी लैटिस बनने के लिए टोटल नंबर ऑफ एटम्स कितना रिक्वायर्ड होगा, तो सिक्स, एट, नाइन एंड ट्वेल्व। तो इसमें ऑप्शन जाएगा आपका सी। ठीक है, ट्वेंटी सेवन का सी होगा आपका, नौ मतलब नाइन एटम्स रिक्वायर्ड होगा बीसीसी लैटिस बनाने के लिए। बॉडी सेंटर्ड है आठ, जैसे आपका इस तरीके से स्ट्रक्चर होता है तो आठ तो सब जगह रहता ही है इस तरीके से। बॉडी सेंटर्ड का मतलब है कि एक उसके बॉडी पर है ना, एक रहता है सेंटर में। ठीक है, तो इसलिए हो गया आठ एक नौ। ठीक है ना, तो इस तरीके से पढ़ाया है मैंने, इसलिए बहुत ज़्यादा डिटेल में नहीं जा रही हूँ बार बार कि बॉडी सेंटर्ड, फेस सेंटर्ड। तो फेस सेंटर्ड में भी होता है कि हर एक फेस पे होता है और आठ तो रहता ही रहता है। ये जो आप देख रहे हैं सजा हुआ, ये रहता ही रहता है, सिर्फ थोड़ा थोड़ा सा का फर्क है। तो देख लीजिए वीडियो, आपके लिए बहुत यूजफुल हो जाएगा, आसानी से आप इन सारे क्वेश्चंस को कर पाएंगे। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट देखिए, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है, एकदम ध्यान रखिएगा, मैक्सिमम टाइम पूछा गया है। A match box exhibit cubic geometry, monoclinic geometry, tetragonal geometry, orthorhombic geometry. तो मैच बॉक्स जो होता है, मैच बॉक्स आप लोग सभी ने देखा हुआ है। तो मैच बॉक्स का जो स्ट्रक्चर होता है वो क्या होता है, तीन साइड्स होते हैं, लेंथ, ब्रेथ और हाइट होता है ना। तो जैसे मान लीजिए ए बी सी उसको माना जाए तो ए बी सी कोई भी इक्वल नहीं होता है, लेंथ ना लेंथ ना ब्रेथ ना हाइट। तो A B C not A not equal to B not equal to C. और दूसरी बात अल्फा बीटा गामा आपको पढ़ाया है मैंने कि अल्फा बीटा गामा 90 डिग्री के बराबर। जैसे किसी भी लैटिस का जो पहचान करना होता है वो दो तरीके से होता है, एक तो साइड और दूसरा उसका एंगल से, ठीक है। तो A B not equal to A not equal to B not equal to C, alpha beta और गामा इक्वल्स टू 90 डिग्री होता है, तो वो किसके लिए होता है, ऑर्थोरोम्बिक के लिए होता है। तो यहाँ पे आपने दो चीज सीखा, मैच बॉक्स कैसा ज्योमेट्री फॉलो करता है, ऑर्थोरोम्बिक होता है, ऑर्थोरोम्बिक, ठीक है। और उसका ऑर्थोरोम्बिक के लिए कंडीशन क्या है कि तीनों साइड नहीं इक्वल होंगे और सारा एंगल 90 डिग्री के बराबर होगा। इसका यूज आपको आगे क्वेश्चंस में दिखेगा, इसलिए ध्यान बनाए रखिएगा इस पे, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 29 आप देखेंगे, tetragonal crystal system has the following unit cell dimensions. अब देखिए इसका यूज देखिए किस तरीके से होता है। अब क्या क्या कि टेट्रागोनल क्रिस्टल सिस्टम दे दिया और कह रहा है कि इसमें से कौन सा है जिसको वो फॉलो करेगा, ठीक है, है ना। हाँ, तो यहाँ देखिए tetragonal crystal system has following unit cell dimensions, तो कौन सा है इसमें, A B, A equal to B equal to C, ये सब आप देखते जाएं, ऑप्शंस आपके सामने हैं। तो इसमें टेट्रागोनल का आपको ध्यान रखना है। जैसे एक जगह समराइज करके मैं दे दूंगी लास्ट में आपको, या डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी, वहां से आप कर लेना। क्या है कि आप एक जगह लिख के उसे याद कर लें कि टेट्रागोनल के लिए कौन सा कंडीशन है, ऑर्थोरोम्बिक के लिए कौन सा है, मैंने लिखवाया है अपने चैनल पे, वहां भी देख सकते हैं आप। तो देखिए, तो टेट्रागोनल के लिए जो कंडीशन फुलफिल करता है वो होता है A equal to B but not equal to C and alpha beta gamma equal to 90 degree, ठीक है। तो ये हो गया टेट्रागोनल के लिए। फिर देखिए नेक्स्ट है हमारा बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, डायमंड इज अ, डायमंड क्या है, आयोनिक क्रिस्टल है, कोवेलेंट क्रिस्टल है, मेटालिक क्रिस्टल है या मॉलिक्यूलर क्रिस्टल है। तो कोवेलेंट क्रिस्टल है डायमंड। डायमंड बनता है एक कार्बन जब चार कार्बन से नीवरिंग से जुड़ता है तब को बनता है डायमंड, तो इसलिए वो कोवेलेंट क्रिस्टल होता है, ठीक है। इन डायमंड कार्बन इज कैसा हाइब्रिडाइज्ड होता है कार्बन, तो चूंकि कार्बन में मैंने क्या बताया अभी कि डायमंड में चार, एक कार्बन से चार कार्बन जुड़ा होता है, तो चारा, चारों सिग्मा बॉन्ड हो गया, चारों सिग्मा बॉन्ड हो गया, दैट्स वाई इसका हाइब्रिडाइजेशन sp3 हो जाता है, चार सिग्मा बॉन्ड तो sp3 हाइब्रिडाइजेशन, ठीक है। 31 हो गया हम लोगों का। अब देखते हैं 32 हमारा क्या है। देखिए NaCl is an example of, obvious है NaCl कैसा कंपाउंड है, आयोनिक है, इसलिए उसका कैसा एग्जाम्पल होगा, आयोनिक क्रिस्टल होगा। समझ में आ रही बात, NaCl आयोनिक कंपाउंड है इसलिए आयोनिक क्रिस्टल होगा। जो कोवेलेंट कंपाउंड बनाता है वो कोवेलेंट क्रिस्टल हो जाता है, ठीक है। तो इस तरीके से 32 हो गया। आगे देखते हैं हम लोग तो यहाँ देखें, how many kinds of space lattices are possible in a crystal. किसी क्रिस्टल में कितना स्पेस लैटिस बन सकता है, तो आपको पता है ब्रेविज लैटिस जितना होता है उतना ही बन सकता है, जो कि होता है फोर्टीन। फोर्टीन ब्रेविज लैटिस होता है, वही आपका आंसर इसमें होगा। ब्रेविज लैटिस फोर्टीन तरह का बनता है, तो कितना स्पेस लैटिसेज हो गया, फोर्टीन। ठीक है, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है thirty four, the vacant space in body centred cubic lattice BCC unit cell is about. तो देखिए यहाँ पे क्वेश्चन पूछा है वैकेंट स्पेस, तो अगर ऑक्यूपाइड स्पेस पता होगा तो वैकेंट स्पेस भी पता हो जाएगा। तो ऑक्यूपाइड स्पेस इसका कितना होता है, ऑक्यूपाइड स्पेस होता है आपका सिक्सटी एट परसेंट। तो अनऑक्यूपाइड यानी वैकेंट स्पेस कितना हो जाएगा, वैकेंट स्पेस हंड्रेड माइनस सिक्सटी एट यानी कि थर्टी टू परसेंट। तो ऑप्शन आपका कौन सा हो जाएगा, ए। ठीक है, तो थर्टी फोर हो गया हम लोगों का, है ना। अब देखते हैं थर्टी फाइव में क्या है। देखिए, which defects bring in decrease in decrease in the density of crystal. अब इसमें से कौन सा ऐसा डिफेक्ट है जो क्रिस्टल के डेंसिटी के डिक्रीज का काउज होता है, कारण बनता है। तो Schottky defect, Frenkel defect, F centre, interstitial. तो आप ध्यान रखिएगा कि आपका जो डेंसिटी में कमी आता है वो स्कॉटी डिफेक्ट से ही आता है। स्कॉटी डिफेक्ट में क्या होता है, कटायन और अनायन अपने प्लेस से हट जाता है, और उसमें क्या होता है कि जिसकी वजह से जैसे कटायन और अनायन अपना जगह छोड़ देता है, जिसकी वजह से आपका क्रिस्टल का जो साइज होता है, डेंसिटी होता है, वो घट जाता है। ठीक है, तो क्या है, which defect brings in decrease in the density of crystal, तो स्कॉटकी हो गया। अब देखिए उसी का क्वेश्चन का दूसरे तरीके से पूछने का क्या हो सकता है, थर्टी सिक्स नंबर पे है, Schottky defect arises due to missing of cation from the crystalline lattice, missing of anion from the crystal lattice, missing of cation and anion both from the crystal lattice, none. अभी जस्ट मैंने बताया आपको कि missing of cation and anion both होता है क्रिस्टल लैटिस से तो स्कॉटी डिफेक्ट होता है, और जिसके कारण डिक्रीज कर जाता है डेंसिटी ऑफ द क्रिस्टल. ठीक है, तो ये हो गया हमारा थर्टी सिक्स हो गया। अब बारी थर्टी सेवन की, Schottky defect is found in. अब ओबियस है कि कटायन और अनायन की बात हम कर रहे हैं तो कटायन और अनायन जहां बनेगा वहां पे स्कॉटी डिफेक्ट दिखेगा। तो इस केस में ऐसा है कि सब सारे लोग वैसे ही हैं। ठीक है, सब सब देखेंगे आप ध्यान से तो क्या है हमारा सिमिलर ही दिखता है कि सब तो आयोनिक कंपाउंड ही है हमारा, लेकिन NaCl यहाँ पे फुलफिल करेगा, परफेक्ट बैठेगा, क्योंकि NaCl जो है NaCl जो है स्कॉटी डिफेक्ट्स के लिए जो भी कंडीशंस हैं उन सबको पूरी तरह से फुलफिल करता है, ठीक है। इसलिए यहाँ ऑप्शन कौन सा होगा, NaCl। दिखने में लगेगा कि आयोनिक तो सब है, ये भी MgCl2 भी, KCl भी तो आयोनिक ही है, बट NaCl है जो फुलफिल करता है पूरी तरह से स्कॉटी डिफेक्ट्स के कंडीशंस को। अब कंडीशंस क्या है ये आपको देखना होगा। क्वेश्चन नंबर 38 देखिए आप, in a solid lattice the cation has left a lattice site and is located at an interstitial position, the lattice defect is. एकदम याद कर लीजिए कि आपका ये कौन सा डिफेक्ट हो जाता है, मतलब सॉलिड लैटिस में कटायन रिप्लेस हो जाए अपने जगह से तो आपका, और किसी जगह इंटरस्टेशियल पोजीशन पे आ जाए, कहीं बीच में आ जाता है, वो पोजीशन ले लेता है, तो वो डिफेक्ट कहलाता है फ्रेंकल डिफेक्ट। और फ्रेंकल डिफेक्ट की वजह से डेंसिटी पे कोई असर नहीं आता है, कोई असर नहीं आता है। तो डेफिनेशन है ये फ्रेंकल डिफेक्ट का, इसमें आपको कोई परेशानी नहीं होगी। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है हमारा, the electron trapped in anion vacancies is metal excess defects are called. जब अनायन वैकेंसी जहाँ होता है वहाँ पे इलेक्ट्रॉन ट्रैप कर लिया जाता है, जैसे Cl minus कहीं से अगर रिप्लेस हुआ तो यहाँ वैकेंट स्पेस छोड़ देता है Cl minus, तो यहाँ पे इलेक्ट्रॉन को ट्रैप कर लिया जाता है, मेटल एक्सेस डिफेक्ट कहलाता है। तो वो जो चीज है उसे क्या कहते हैं, ये जो आप जैसे फ्रैंकल डिफेक्ट में आपने पढ़ा कि कटायन इंटरस्टेशियल पोजीशन पे आ जाता है, उसी तरह से यहाँ कह रहा है कि electron trapped in anion vacancies is is metal excess defects are called. तो ये जो होता है आपका कौन सा होता है, एफ सेंटर्ड होगा, एफ सेंटर होगा, ठीक है। तो ध्यान रखिए इसका दो चीज तो फ्रैंकल और स्कॉटी आपने देख ही लिया है ना, और ये लगता है कि हो जाएगा ट्रैप्ड इलेक्ट्रॉन, लेकिन नहीं, इसका स्पेशल नेमिंग किया गया है एफ सेंटर, ठीक है। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है हमारा फोर्टी नंबर पे है हम लोग, amorphous solid are. Amorphous solid बहुत बार पूछा जाता है ये सब क्वेश्चन। एमॉर्फस सॉलिड क्या होता है, solid substance in real sense, liquid in real sense, super cooled liquid, substances with definite melting point. तो सुपर कूल्ड लिक्विड को एमॉर्फस सॉलिड कहा जाता है। फिर उसके बाद देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, glass is super cooled liquid, crystalline solid, liquid crystal, none of the these. तो ग्लास जो है बहुत बेहतरीन एग्जाम्पल है किस चीज का, सुपर कूल्ड लिक्विड का। जैसे एक लंबे समय के बाद जैसे क्वेश्चन आता है आपका कि मिरर का जो कांच होता है, सॉरी विंडो का जो कांच होता है वो एक टाइम के बाद उसके नीचे का थिकनेस बढ़ने लगता है। क्यों? क्योंकि ग्लास जो है सुपर कूल्ड लिक्विड है और समय के साथ धीरे धीरे वो सेटल होने लगता है नीचे की तरफ, इसलिए ऐसा होता है। तो glass is super cooled liquid. Okay, देखिए 42 नंबर क्वेश्चन है हमारा, molecular crystal exist in crystalline state, amorphous state, non crystalline state, तो एंड ऑल। तो देखिए क्रिस्टलाइन स्टेट, तो क्रिस्टलाइन में तो होता ही है मॉलिक्यूलर क्रिस्टल आपका, जिसमें जैसे आप देखें आई टू जो होता है वो क्रिस्टलाइन स्टेट में है। अमॉर्फस का भी जस्ट मैंने बताया ग्लास जिसका कि फॉर्मूला होता है एस एट, तो एस एट जो है अमॉर्फस स्टेट में होता है, यानी अमॉर्फस स्टेट को हुई हम लोग क्या बोल सकते हैं, नॉन क्रिस्टलाइन स्टेट, यानी जिसका कोई क्रिस्टलाइन स्टेट नहीं होता है, ठीक है। तो इसमें ऑप्शन कौन जाएगा, ऑल। क्रिस्टलाइन स्टेट में भी होगा, अमॉर्फस स्टेट या नॉन क्रिस्टलाइन स्टेट में भी होगा। तो molecular crystal exist in all state, okay. तो क्वेश्चन नंबर 43 है हमारा, solid having no definite shape is called. अब देखिए इसमें not definite shape किसका होगा, amorphous solid, anisotrope, crystalline solid, none. तो क्या है, अभी जस्ट मैंने बताया कि अमॉर्फस स्टेट में जो होता है सॉलिड उसका कोई क्रिस्टलाइन स्टेट ये नहीं होता, डेफिनेट शेप नहीं होता है, ठीक है। तो इसलिए यहाँ पे ऑप्शन कौन सा हो जाएगा, ए। मतलब देखिए एक ही क्वेश्चन कितने तरीके से पूछा जा सकता है। आप अगर अमॉर्फस सॉलिड का मतलब समझते हैं कि सुपर कूल लिक्विड होता है, इसका कोई डेफिनेट शेप नहीं होता है, तो आप बहुत सारे क्वेश्चंस का आंसर कर सकते हैं। तो डेफिनेट शेप नहीं होता है अमॉर्फस सॉलिड का। तो देखिए 44 नंबर क्वेश्चन है, which one is called pseudo solid, C F two, glass, N A C L, all. तो ग्लास है इसमें स्यूडो सॉलिड क्योंकि ये है सुपर कूल लिक्विड और सुपर कूल लिक्विड को ही स्यूडो सॉलिड भी कहा जाता है, यानी सॉलिड जैसा अपीयर होता है बट वो सॉलिड पूरी तरह से नहीं होता है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 45 है हमारा, if A is the length of unit cell, length of unit cell, then which one is correct relationship. For simple cubic lattice radius of metal atom a by 2, for BCC lattice radius of metal atom root three by four a, और for FCC lattice radius of metal atom a by two root two और ऑल। तो यहाँ पे आपका ऑप्शन ऑल सही होगा। जब आप जाके देखेंगे तो वहाँ पे चैप्टर्स में तो वहाँ दिखेगा कि ये जो रिलेशंस दे रखा है ये सिंपल क्यूबिक के लिए ये रिलेशन है, बीसीसी के लिए ये है, एफसीसी के लिए ये रिलेशन है, जो कि सही है। इसलिए ऑप्शन कौन सा होगा, ऑल। अब आते हैं 46 पे। तो देखिए 46 नंबर क्वेश्चन है, the unit cell with the structure below refers to crystal system. अब ये दिया हुआ रहेगा आपको इस तरह से यूनिट सेल। अब आपसे पूछ रहा है कि बताइए भैया कि ये जो दिया हुआ यूनिट सेल है ये किस तरह के क्रिस्टल सिस्टम को करता है, फॉलो करता है, ठीक है। तो क्यूबिक को करता है, ऑर्थोरोम्बिक को करता है, टेट्राहेड्रल को करता है या ट्राइगोनल को करता है। तो ए बी सी दे रखा है, it means कि तीनों अलग है। ए बी सी देने का मतलब ही है कि तीनों अलग अलग हैं और ये सारा एंगल 90 डिग्री है। तो जस्ट अभी मैंने आपको पढ़ाया है कि तीनों साइड्स अगर अनइक्वल है और अल्फा बीटा गामा आपका 90 डिग्री है तो ऑर्थोरोम्बिक होता है। ओके, now question number 47 देखें आप, a solid A plus B minus has the B minus ion arranged as below.
बी, ये जो आप देख रहे हैं, ये जो रेड कलर से मैंने सजा रखा है, ये सारा का सारा क्या है मेरा बी माइनस आयन है, ठीक है। बिलो लिखा, इट मीन्स कि यहाँ पे यही है, रेड कलर से जो लिखा हुआ है ये मेरा बी माइनस आयन है, बी माइनस आयन है। ओके क्लियर। अब देखिए उसके बाद क्या कहता है, B minus I ion arranged as below. If A plus ion occupy half of tetrahedral site in the structure, the formula of solid is. तो मतलब क्या कर रहा है कि A प्लस आयन जो है वो ऑक्यूपाई करता है हाफ ऑफ टेट्राहेड्रल साइट, तो फॉर्मूला ऑफ सॉलिड क्या होगा। तो इसको बनाना पड़ता है थोड़ा सा, तो देखिए इसको बनाएंगे हम लोग। Number of B minus ion in unit cell कितना हो गया, देखिए eight into one by eight plus one, ठीक है, तो total two. Number of A plus ion in unit cell equal to four, thus the formula is A two B. Formula क्या होगा, ए टू बी। ये न्यूमेरिकल है जिसको आप बनाते हैं, इसी तरीके से बनाया जाता है। नंबर ऑफ यूनिट सेल निकाला जाता है पहले, ठीक है, कैसे निकालते हैं ये सारा थ्योरी में आपको बताया गया है, देखिए उसे समझिए वहां से, ठीक है। और उसके बाद इस तरीके से आप बनाते हैं। तो क्वेश्चन नंबर 47 कंप्लीट हुआ। अब बनाते हैं 48। हाँ, 48 ब्रैग्स इक्वेशन इज एंड, देखिए ब्रैग्स इक्वेशन कौन सा है इसमें, तो चारों ऑप्शन आप देखेंगे, ठीक है, तो याद कर लीजिए option number B N lambda equals to two D sine theta को बोलते हैं ब्रैग्स इक्वेशन, ठीक है, इसको ध्यान में रखना है आपको, है ना, तो इसे इसको ध्यान कर लीजिएगा आप लोग। फिर देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है 49, graphite is an example of. Graphite कैसा एग्जाम्पल है, आयोनिक सॉलिड का, कोवेलेंट सॉलिड का, वंडरवाल क्रिस्टल का या मेटालिक क्रिस्टल का। तो ग्रेफाइट भी बेहतरीन एग्जाम्पल है कोवेलेंट सॉलिड का, क्योंकि ग्रेफाइट में भी तीन कार्बन से जुड़ा होता है एक कार्बन, ठीक है, तो कोवेलेंट ही होता है ग्रेफाइट भी। उसके बाद क्वेश्चन नंबर 50 है हम लोगों का, the number of atoms molecules contain in one face centred cubic unit cell of a monoatomic substance is. इसमें क्या होगा, ये देखिए इसको, इसमें कुछ भी नहीं है, इसको बस एक जगह आप लिख के रखें और ध्यान में रखें कि कैसे इसको करना है। तो इसके लिए क्या हो जाएगा हमारा 4, ठीक है, मोनोएटॉमिक सब्सटेंस है इसलिए यहाँ पे क्या हो जाएगा 4 हो जाएगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 51 है हमारा, the rank of cubic unit cell is 4, the type of cell is, यानी अगर रैंक 4 है आपका, आपके क्यूबिक यूनिट सेल का रैंक 4 है, तो टाइप ऑफ सेल कैसा होगा, बॉडी सेंटर्ड होगा, फेस सेंटर्ड होगा, प्रीमेटिव होगा, नन होगा। तो देखिए इस क्वेश्चन को देखिए 50 नंबर क्वेश्चन और 51 एक दूसरे को रिलेट करता है। यहाँ पे क्या था कि face centred cubic unit cell है ऑफ अ मोनोएटॉमिक सब्सटेंस, तो उसका कितना है आपका नंबर ऑफ एटम्स और मॉलिक्यूल्स फोर। तो अगर rank of cubic unit cell four हो गया तो वही हुआ, नंबर ऑफ एटम्स और मॉलिक्यूल्स कितना हो गया, फोर हो गया। तो टाइप ऑफ सेल क्या हो गया हमारा, यहाँ ये फेस सेंटर दे, दे रखा था तो रैंक पूछ रहा था तो हम लोगों ने फोर किया, यहाँ रैंक दे रखा है तो अब आपसे पूछ रहा है कि टाइप्स ऑफ यूनिट सेल कैसा होगा, तो हमारा कौन सा ऑप्शन जाएगा, फेस सेंटर्ड जाएगा। तो यहाँ पे देखिए मैंने जो क्वेश्चंस आपको करवाए हैं 51, इसमें मैंने ये कोशिश की है भरपूर कि एक ही क्वेश्चंस को कितने टाइप से पूछा जा सकता है, एक ही क्वेश्चन में क्या चेंज करके पूछा जा सकता है, कहीं कोऑर्डिनेशन नंबर मेंशन कर देगा, कहीं पे उसका नाम मेंशन कर देगा, तो आप कंफ्यूज नहीं होना है। जैसे पढ़ने का तरीका होता है कि कोऑर्डिनेशन नंबर अगर क्या है तो उसका स्ट्रक्चर कैसा होगा वो ध्यान में रखिए। रेंज जो मैंने दिया है आपको एक, वो रेंज आपको ध्यान में रखना पड़ेगा, याद रखना पड़ेगा, ताकि आप क्वेश्चन को सही तरीके से टिक आउट कर सकें। तो कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो आपको याद करनी ही होती हैं ध्यान में रखने के लिए, ठीक है। तो इस तरह से मैंने 51 क्वेश्चंस आपको सॉल्व करवाए हैं। इसमें आपने एक चीज़ गौर किया होगा, अगर आपने पूरी वीडियो देखी है ध्यान से, तो इसमें कहीं भी पी एन जंक्शन नहीं था, यानी कंडक्टन कंडक्टेंस से रिलेटेड किसी भी तरह का क्वेश्चन नहीं था, मैग्नेटिक बिहेवियर से रिलेटेड किसी प्रकार का क्वेश्चन नहीं था। तो इसलिए नहीं था क्योंकि CBSE बोर्ड में वो सारा हटा दिया गया है और ICSE बोर्ड में भी रिड्यूस है, बट बिहार बोर्ड के स्टूडेंट्स के लिए ये रिडक्शन नहीं किया गया है। तो बिहार बोर्ड के स्टूडेंट्स अगर आप पूरी वीडियो देख रहे हैं लास्ट तक, तो बता दूं आपको कि आपके लिए इसका एक सेकेंड सीरीज भी लाऊंगी जिसमें आपके लिए होगा कंडक्टेंस और मैग्नेटिक बिहेवियर भी आपको बता दूंगी क्वेश्चन के माध्यम से, Mcqs के माध्यम से किस तरह का Mcqs उससे रिलेटेड पूछा जा सकता है, ये मैं आपको उस वीडियो में बताऊंगी। तो आपको करना है चैनल को सब्सक्राइब। अगर आपको मेरी मेहनत से कुछ फ़ायदा मिल रहा है और आप चाहते हैं कि हर एक चैप्टर्स के ऐसे ही Mcqs के वीडियोज़ मैं आपको दूँ, प्रोवाइड करूं, तो चैनल को करिए सब्सक्राइब विथ बेल आइकन और लाइक शेयर तो ढेर सारा कीजिए बच्चों। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक bye, thank you, take care, have a nice day.